Hello guys watching techorica, मैं हूं देव। तो बेसिकली इस वीडियो में आज हम बात करेंगे upcoming poco x4 के बारे में। अब ये एक 5G फ़ोन रहेगा, डेफिनेटली इसके बारे में काफ़ी सारे लीक्स निकल के आ चुकी है और आपको मैं सारे जो जितने सारे भी लीक्स निकल के आ चुकी है वो सब कुछ मैं आपको बता दूंगा। बहुत ही छोटा सा वीडियो होगा, बस इस वीडियो को आप पूरा देख लेना, आपको बहुत कुछ आइडिया हो जाएगा इस फ़ोन के बारे में। Okay so guys without doing any further delay let's start it. Alright guys, ये जो poco x4 रहेगा ना, अकॉर्डिंग टू लीक्स ये एक रीब्रांडेड फ़ोन रहेगा। किसका? mi 10i। जी हाँ, mi 10i की बात कर रहा हूँ मैं। mi 10i में आपको जितने सारे स्पेसिफिकेशन मिला है वो सारे स्पेक आपको इस फ़ोन में भी मिल जाएगा, बट इसमें आपको थोड़ी बहुत चेंजेस देखने के लिए मिलेगा। वो क्या चेंजेस रहेगा मैं आपको बताता हूँ, और इसकी प्राइस भी थोड़ी बहुत डिफरेंट रहेगा mi 10i से। अब गाइस ये जो जितने सारे poco का फ़ोन्स रहता है वो यूजुअली काफ़ी ज़्यादा तगड़ रहता है। जैसे कि आप मान लो यही poco M2 Pro, okay, ये भी एक काफ़ी सॉलिड फ़ोन है और मार्केट में ये काफ़ी ज़्यादा चला। इसमें आपको Qualcomm Snapdragon 720G processor मिलती है, बट बट ये एक 5G phone नहीं है, ये 4G phone है। इनफैक्ट आपको poco x3 में भी 5G का सपोर्ट नहीं मिलती है, उसमें भी आपको वही 4G मिलती है, बट आपको poco x4 में 5G मिल जाएगा। ओके सो गाइज, सबसे पहले अगर poco x4 की प्रोसेसर की बात करा जाए तो इसमें आपको मिलेगा Qualcomm Snapdragon 750G। जी हाँ, Qualcomm Snapdragon 750G processor मिलेगा, which is a 5G processor. और ये सेम प्रोसेसर ऑलरेडी xiaomi ने यूज कर रखा है, किसमें? mi 10i में। जी हाँ, mi 10i में इसी प्रोसेसर को यूज कराया गया है और आपको इस फोन में भी वही प्रोसेसर मिल जाएगा। और अगर इसकी ग्राफिक्स की बात करें तो आपको मिल सकता है एड्रीनो 619 की एक ग्राफिक्स प्रोसेसर। बाकी अगर इसकी कैमरा सेटअप की बात करें तो वो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहेगा। जी हाँ, यहाँ पर आपको एक क्वाड कैमरा की सेटअप मिलेगा, जहाँ पर आपको प्राइमरी कैमरा 108 एमपी की रहेगा, जो कि आपको ऑलरेडी mi 10i में मिल चुका है। जी हाँ, आपको सेम कैमरा सेटअप इस फोन में भी मिल जाएगा, जैसे कि 108 प्लस 8 प्लस 2 प्लस 2, और आपको 32 एमपी की एक सेल्फी कैमरा मिल जाएगा, राइट गाइज। इस फोन की डिस्प्ले की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको मिलेगा 6.67 इंच की एक full H D plus I P S display. जी हाँ, इसमें भी आपको I P S display ही मिलेगा, कोई एमोलेड डिस्प्ले आपको यहाँ पर नहीं मिलेगा, क्योंकि poco x3 में भी आपको आईपीएस मिला था और यहाँ पर भी ये लोग आईपीएस ही यूज करेंगे, क्योंकि इसकी जो प्राइस है वो थोड़ी सी कम रहेगा। इनफैक्ट आपको mi 10i में भी आईपीएस मिलती है, तो यार उम्मीद नहीं रख सकते हैं xiaomi से। पता नहीं xiaomi ऐसा क्यों कर रहा है, xiaomi को I think move करना चाहिए अभी। बहुत बहुत आईपीएस डिस्प्ले हो गया, बहुत बहुत एलसीडी डिस्प्ले हो गया, अब तो xiaomi move कर लो, आईपीएस डिस्प्ले से थोड़ा मूव करो। एमोलेड, जी हाँ, एमोलेड डिस्प्ले थोड़ा दे दीजिए, हम वही एक्सपेक्टेशन रखते हैं आपसे। अच्छा गाइस, जब कुछ और स्पेक के बारे में बात करते हैं इस फोन के रिगार्डिंग, जैसे कि बैटरी। जी हाँ, poco x4 में आपको बैटरी काफ़ी अच्छा मिलेगा। जैसे कि आपको mi 10i में कितना मिला था, 4820 mAh की एक बैटरी, बट यहाँ पर आपको थोड़ी सी चेंजेस देखने के लिए मिलेगा। जैसे कि मैंने आपको पहले ही बता दिया था, यहाँ पर आपको बैटरी और भी ज़्यादा mAh की मिलेगी। जैसे कि यहाँ पर आपको 6000 mAh की एक बड़ी सी बैटरी मिलेगी। जी हाँ, 6000 mAh की आपको एक बैटरी मिल जाएगा और आपको 33 वाट का फास्ट चार्जिंग का भी सपोर्ट मिल जाएगा इस फोन में, राइट गाइज। इस फोन की अगर बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो आपको फ्रंट में कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन मिल जाएगा। बाकी बैक में हो सकता है आपको इस बार भी poco x3 की तरह पॉलीकार्बोनेट ही मिले, right. Anyways guys, poco x4 की कुछ और बात कर लेते हैं, जैसे कि इसके डिस्प्ले में आपको एच डी आर टेन की सपोर्ट मिल जाएगा, विच इज नाइस, राइट। और आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर मिलेगा। बाकी अगर इसकी स्टोरेज की बात करें तो आपको यहाँ पर दो वेरिएंट देखने के लिए मिल जाएगा, जैसे कि सिक्स सिक्सटी फोर और एक eight one twenty eight G B आपको देखने के लिए मिल जाएगा। अगर इसकी प्राइस की बात करें तो इसकी जो प्राइस वही अठारह से बीस हज़ार के अंदर रहेगा, क्योंकि इसकी जो स्पेसिफिकेशन है वो काफ़ी ज़्यादा मैच होता है किसके साथ, mi 10i के साथ। तो इसकी जो प्राइस वही mi 10i के जैसा ही रहेगा, बट, बट इसकी प्राइस थोड़ी सी कम रहेगा mi 10i से। ओके गाइज, अगर इसकी release date की बात करें तो आपको ये जो फ़ोन है वो फरवरी, मिड फरवरी नहीं तो फरवरी एंड तक देखने के लिए मिल जाएगा, वो तो पक्की पक्की है। So guys finally poco x4 की O S and Android version की अगर बात करें तो आपको मिलेगा Android 11 out of the box, और ये फ़ोन MIUI 12 के साथ रन होगा with Poco launcher, right. Guys इस फोन की अगर स्टोरेज टाइप की बात आप सोच रहे हो तो इसमें आपको मिलेगा U F S two point two storage। और मुझे पूरा उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको थोड़ी सी पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। ऐसे ही मस्त सा वीडियोज मैं आपके लिए हमेशा रखता हूँ। और इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, याद करके प्लीज़ इसको शेयर कर देना। So guys thank you so much watching this video. That's it now for the moment. This is Dev signing off. Take care, see you soon.